ओके ट्रेडर्स, डेट है आज का 21 मार्च। वैसे कि मेरा प्लान था कि bank nifty analysis मैं एक दिन पहले बना दूं और आपको आइडिया दे दूं, बट क्या हो रहा है लास्ट 2 दिन से गैप अप्स खुलने की वजह से जैसे ही मैं जो टारगेट बता रहा हूं वहीं पे डायरेक्टली मार्केट ओपन हो रहा है। तो इसलिए मैंने प्लान किया कि आज मैं मॉर्निंग में आपके साथ शेयर करूं कि आपके कहां पर ट्रेड करना चाहिए, कैसे आपको प्लान करना चाहिए आज का दिन पे। तो जैसे कि मैं आप देख पा रहा हूँ करंटली SGX Nifty में देख रहा हूँ तो ऑलमोस्ट 50 टू 60 पॉइंट्स के आसपास प्लस है। कल का मतलब जो मार्केट क्लोज हुआ था, जैसे कि मैं फ्यूचर देख पा रहा हूँ 322 के आसपास क्लोज हुआ था थर्सडे के दिन पे, तो अब अराउंड वो चल रहा है 377 के आसपास, तो मतलब 50 पॉइंट्स के आसपास प्लस है। तो bank nifty भी ऑलमोस्ट फ्लैट टू थोड़ा बहुत पॉजिटिव ओपन हो सकता है। तो अगर हम लोग यहाँ पर 15 मिनट के चार्ट के ऊपर हम देखते हैं तो देखिए सिंपल सा फंडा है, bank nifty ने बहुत अच्छा मोमेंटम दिखाया हुआ है यहाँ पर, और अगर हो सकता है कि थोड़ा बहुत फ्लैट या थोड़ा बहुत गैप अप ओपन हो सकता है वो, या ये लेवल्स के आसपास ओपन हो सकता है bank nifty. तो हम क्या प्लान करेंगे, देखो सिंपल सा फंडा है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उसने बहुत अच्छा रैली किया हुआ है। अब जहां पर हम खड़े हुए हैं वहां से अगर नेक्स्ट स्टॉप की हम बात करें तो नेक्स्ट स्टॉप आता है डायरेक्टली यहाँ, ये जहां पर वो गैप के आसपास है। और अगर हम गैप का एग्जैक्टली लेवल देखते हैं तो लगभग लगभग यहाँ से 1000 पॉइंट ऊपर आता है। तो bank nifty को इतना ऊपर जाने के लिए बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ेगा। ऑलरेडी यहाँ पर थोड़ा बहुत मुझे एग्जॉस्टेड दिख रहा है। क्यों एग्जॉस्टेड दिख रहा है? क्योंकि यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस लेवल्स के आसपास मार्केट खड़ा हुआ है। तो इंस्टीड ऑफ बाइंग और इतना बड़ा हम लोग यहाँ पर 1000 पॉइंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, इससे बेटर यहाँ पर हम शॉर्ट प्लान कर सकते हैं। शॉर्ट कहाँ प्लान करना है हमको, मैं आपको बता देता हूँ लेवल एग्जैक्टली क्या रहेगा। लेवल देखिए, अगर 5 मिनट्स का चार्ट देखते हैं तो आपको और ज़्यादा क्लियरली समझ में आ जाएगा। देखिए कल क्या किया था ना मार्केट ने थर्सडे के दिन पे ये लेवल्स के आसपास बहुत बार हैमर किया हुआ है। लास्ट में क्लोज होते होते यहाँ पर उसने एक ब्रेक तो किया था और क्लोजिंग भी ऑलमोस्ट यहाँ पर दे दिया। तो अब let's say हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि यहाँ पर मार्केट गैप अप खुल जाता है ये लेवल्स के आसपास, तो क्या कुछ करना है, ट्रेड नहीं करना है। हम ट्रेड कहाँ लेंगे, हम ट्रेड लेंगे यहाँ ये लेवल्स के बाद। कौन सा लेवल है, समवेयर अराउंड यहाँ पर भी नहीं, थोड़ा सा और नीचे 36,340, 36,340 के नीचे निकलता है तो हम यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं। क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये वाला नहीं, इतना बड़ा टारगेट नहीं एक्सपेक्ट करेंगे, डायरेक्टली 600 पॉइंट का टारगेट एक्सपेक्ट करना will be foolishness. हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं थोड़ा सा ये नियर बाय वाला टारगेट। नियर बाय टारगेट कहाँ आता है, यहाँ देखिए ये ये लेवल्स वाला यहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि आता है समवेयर अराउंड 36,200। तो 36,200 will be our first target. उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं नीचे वाला लेवल जो कि आता है यहाँ, जो कि समवेयर अराउंड, इसको अगर हम थोड़ा सा प्रॉपरली देखते हैं तो ये राउंड फिगर के आसपास आता है, जो कि आता है 36,000 के आसपास। तो ये है एक्चुअल में टारगेट जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं विथ स्टॉप लॉस ऑफ, क्या स्टॉप लॉस देंगे हम? देखो इतनी बार यहाँ पर अगर हम इसको थोड़ा सा सिंपल वे में समझेंगे, यहाँ पर इतनी बार यहाँ पर उसने हैमर किया हुआ है। अब अगर ये अगेन ये लेवल्स के आसपास आता है तो मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्रेकडाउन, मतलब यहाँ पर ये लेवल्स के नीचे जाना मतलब क्लियर है कि बॉस यहाँ पर ये कमज़ोर हो चुका है, बहुत बार टेस्ट हो चुका है, एक अच्छा मोमेंटम देने वाला है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम छोटा सा स्टॉप लॉस रखेंगे, 70 टू 80 पॉइंट्स के आसपास का स्टॉप लॉस, बड़ा स्टॉप लॉस नहीं रखेंगे। एक बार 36,340 को क्रॉस कर देता है तो गैप अप खुलता है, ऊपर की तरफ जाता है, कुछ भी ट्रेड नहीं लेना है ओपन होते ही, क्योंकि वहां से फिर 1000 पॉइंट का गैप है, 1000 पॉइंट के बीच में कभी भी टर्न अराउंड कर सकता है मार्केट। हम प्लान कर रहे हैं यहाँ पर शॉर्ट करने के लिए। शॉर्ट कहाँ करेंगे? 36,340 के नीचे, स्टॉप लॉस 70 टू 80 पॉइंट्स के आसपास का देंगे। Target 1 will be 36,200, target 2 will be the round figure 36,000। I hope you understood the point कि आपको कैसे आज ट्रेड करना है। ऑलमोस्ट 8:15 हो चुका है, अभी भी मार्केट में देख रहा हूँ तो समवेयर अराउंड 40 टू 50 पॉइंट्स के आसपास प्लस ओपन होने के चांसेस हैं। वेट करना है नीचे के लेवल्स का, ये लेवल्स ब्रेक हो, टारगेट 1 टारगेट 2 आप प्लान कर सकते हो। Thanks for watching, will see you in the next video.